आज का टॉपिक है एनवायरनमेंट education, पर्यावरण शिक्षा। ठीक है तो पर्यावरण education जो है, क्या है? ये एक प्रक्रिया है जिसके माध्यम से आपको ये समझाया जाता है कि हमारा जो वातावरण है, पर्यावरण है, वो किन किन प्रॉब्लम से किन किन परेशानियों से जूझ रहा है और फ्यूचर में इसको कैसे बचाना जाना चाहिए और कैसे रोका जा सकता है। ठीक है तो एनवायरनमेंट जो है, ये जो शब्द है एनवायरनमेंट आपका, ये दो चीज़ों से मिलके बना हुआ है। ठीक है, दो चीज़ों से मिलके बना हुआ है। पहला होता है ये आधी स्पेलिंग एन वायर, ठीक है, एनवायरन का मतलब होता है बाहरी आवरण। ठीक है, दूसरा शब्द है आपका मेंट। ठीक है तो एक जो पूरे सराउंडिंग को चारों तरफ़ को अच्छे से कवर कर ले, उसे हम क्या बोलते हैं, एनवायरनमेंट बोलते हैं। ठीक है अलग अलग जगहों पर इसकी अलग अलग परिभाषा दी हुई है। जैसे अगर आप डिक्शनरी में खोलेंगे तो एनवायरनमेंट को बोला गया है कि वह सारी जीवित और मृत चीज़ों से जो भी मिलके बनता है उसे हम क्या कर, जीवित और मृत चीज़ें जब इकट्ठी एक साथ जहाँ पर उपस्थित होती हैं उसे हम क्या बोल देते हैं, एनवायरनमेंट बोल देते हैं। ठीक है, उसके अलावा अगर और बड़ी किताबों में बात करें तो उनने बोल दिया कि ये क्या है, एक कंडीशन है सिस्टम की जिसमें क्या होता है, सारे लोग जीवित और मृत ऑर्गेनिज्म जो है वो एक साथ मिलकर, ऑर्गेनिज्म एक साथ मिलकर रहते हैं। ठीक है, एनवायरनमेंट की जागरूकता फैलाने के संबंध में ही हम लोग क्या करते हैं, हर वर्ष पाँच जून को, हर वर्ष फिफ्थ जून को क्या बनाते हैं, वर्ल्ड विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है। ठीक है, और बहुत सारे साइंटिस्ट ने इसको लेके परिभाषाएँ लिख लिख दी हुई हैं अलग अलग। ठीक है, जैसे कि एक थे प्रोफेसर एस एल कायस्थ, उन्होंने बताया कि पर्यावरण चार प्रकार का होता है। ठीक है, सबने अलग अलग प्रकार बताया, तो उन्होंने बोला चार प्रकार का होता है, क्या, क्रियात्मक, कार्यात्मक, व्यवहारात्मक और भौगोलिक। ठीक है, जबकि बाह्य पर्यावरण प्रमुख रूप से तीन तरीके से हम लोगों ने डिवाइड किया हुआ है, नेचुरल, प्राकृतिक और अप्राकृतिक, जो कि मानव द्वारा निर्मित है। इसको हमने दो पार्ट में यहाँ पे दिखाया हुआ है नेचुरल को। इसको क्या बोल दिया हमने, प्राकृतिक को जैविक, अजैविक और जैविक। ठीक है, abiotic, abiotic का मतलब क्या होता है, abiotic यहाँ पर क्या है, जो भी पर्यावरण में उपस्थित चीजें हैं ये क्या करती हैं, जो भी यहाँ पर कंपोनेंट्स हैं ये खुद जिंदा नहीं है। ठीक है, ये मृत हैं, लेकिन ये क्या कर रहे हैं, जो भी जिंदा लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनको जिंदा रहने में मदद करते हैं। ठीक है, उनको जिंदा में मदद, अब उसमें मदद करने के लिए कौन कौन सी चीजें होती हैं, क्या क्या चीजें सपोर्ट कर रहे हैं, तो मदद करने के लिए क्या कर रहे हैं ये, जैसे कि कुछ अकार्बनिक तत्व हमारी मदद करते हैं। ठीक है, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, अकार्बनिक तत्व। ठीक है, इसमें हम लोग देखते हैं कि क्या क्या होता है। अकार्बनिक तत्व में सबसे सबसे पहली चीज है हमारा इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहली चीज़ है प्लांट्स, ठीक है, पेड़ पौधे। तो प्लांट्स क्या करते हैं, आपको पता होगा, ये सनलाइट है आपकी, यहाँ से क्या करते हैं, रेज जो है मद, मदद से उसके क्या बनाते हैं, अपना वातावरण की ऑक्सीजन से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और सनरेज की मदद लेते हैं और अपना खाना बनाते हैं। इसके अलावा कुछ और ऑर्गेनिक सब्सटेंस हैं जो हमारी मदद करते हैं, जैसे कि हो गया आपका नाइट्रोजन, कैल्शियम, फॉस्फोरस, ठीक है, हाइड्रोजन आपका हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, ऑक्सीजन। ये सारे क्या हैं, अकार्बनिक तत्व हैं जो हमारी आ, सब जो खुद जीवित अवस्था में नहीं होते हैं और हमारी मदद करते हैं हमें जिंदा रखने के लिए, ठीक है। ऑर्गेनिक सब्सटेंस की बात करते हैं, ऑर्गेनिक सब्सटेंस में क्या आता है आपके कार्बनिक तत्व, ठीक है। कार्बनिक तत्व क्या होते हैं, जो हमें खाने के द्वारा प्राप्त होते हैं, ठीक है, और वापस वो जो है एनवायरनमेंट में डिकम्पोज होके वापस चले जाते हैं। आप खा के आपका फेकस निकलता है, उसके बाद वो वापस एनवायरनमेंट में डिकम्पोज हो जाते हैं। जैसे कि क्या है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट हो गया, ठीक है, कार्ब्स हो गए सारे आपके, प्रोटीन हो गया, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं आपके ऑर्गेनिक सब्सटेंस है जो आपको खाने के तौर पे लेने होते हैं और ये वापस से डिकम्पोज होके खत्म हो जाते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा क्या है, कुछ फिजिकल फैक्टर्स होते हैं। फिजिकल फैक्टर्स में क्या है आपकी क्लाइमेटिक कंडीशन, वातावरण में क्या-क्या कंडीशंस चल रही हैं, जैसे कि टेम्परेचर कितना है वहाँ का, रेनफॉल, बारिश की क्या स्थिति है, ठीक है, वर्षा का क्या है, हवा, ठीक है, आर्द्रता कितनी है। तो ये सब क्या है, ये फिजिकल फैक्टर्स हैं जो हमारे लिविंग चीज़ को ज़िंदा रहने के लिए मदद करेंगे, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है आपका लीथोस्फीयर, ठीक है। लीथोस्फीयर क्या होता है, जो पृथ्वी है आपकी, ये पृथ्वी है, ठीक है, इसका जो ऊपरी परत है, ठीक है, जिसपे आप लोग रह रहे हैं, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लीथोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है। हाइड्रोस्फीयर क्या होता है, हाइड्रोस्फीयर क्या होता है, अर्थ सरफेस पे वो जगह जहाँ पर आपको पानी मिले। पानी क्या हो सकता है, समुद्र हो सकता है, तालाब हो सकता है, झील हो सकती है, ठीक है, आ, सागर, महासागर, जो भी हैं वो सब मिलके क्या बनाते हैं, उनको हम क्या बोल देते हैं, हाइड्रोस्फीयर बोल देते हैं, ठीक है। लास्ट हमने क्या बोला है, एटमॉस्फेयर, ठीक है। एटमॉस्फेयर क्या होता है, इसको हम क्या बोल सकते हैं, आपका अर्थ जो होता है वो अलग अलग गैसेस से क्या होता है, घिरा हुआ होता है, ठीक है। इसके चारों तरफ़ क्या है, एक गैस का बाहरी आवरण है, ठीक है, जिसमें क्या होते हैं, सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, वातावरण, ठीक है। तो वो जो गैसियस एटमॉस्फेयर में सारे आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स रह रहे हैं एक साथ में, वो आपका क्या कहलाता है, एटमॉस्फेयर कहलाता है, ठीक है। जैविक कंपोनेंट्स की बात करते हैं, मतलब ये खुद भी ज़िंदा है और हमारे रहने के लिए सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो जैविक कंपोनेंट में सबसे पहले क्या आते हैं आपके, प्रोड्यूसर, मतलब उत्पादक। उत्पादक मतलब क्या हुए, जो आपका खाना, अपना खाना खुद से बनाते हैं, ठीक है। तो बहुत बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं, अपना खाना खुद कौन बनाते हैं, पेड़ पौधे, ठीक है। पेड़ पौधे अपना खाना खुद से बनाते हैं। ये क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर से क्या लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, सनलाइट के प्रेजेंट में जो है खाना बना के ऑक्सीजन रिलीज़ कर देते हैं। ये ऑक्सीजन हमारे बाद में काम आती है, ठीक है, और खुद के भी बढ़ने में मदद होती है, ठीक है। इसके बाद क्या आते हैं आपके कंज्यूमर्स, उपभोक्ता, ठीक है। कंज्यूमर्स का काम क्या होता है, खाना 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 कहाँ से लेंगे, या तो ग्रीन प्लांट से लेते हैं, ठीक है, हरे पेड़ पौधों से, या फिर क्या करते हैं, जो अपने से छोटे जीव जंतु होते हैं उनको खाकर भी काम चलाते हैं, ठीक है। आपने एक फ़ूड साइकिल, फ़ूड चेन पढ़ी होगी, है ना। फ़ूड चेन में क्या पढ़ा था, जैसे कि ये मान लो ग्रास है, ठीक है, ग्रास को कौन खा रहा है, ठीक है, ग्रास को मान लो एक गाय खा रही है, ठीक है, फिर ये गाय को यहाँ शेर खा गया, तो ऐसे करके बहुत सारी फ़ूड चेन चलती रहती है। अनाज है, उसको चूहे ने खाया, ठीक है, चूहे को सांप ने खा लिया, ठीक है, सांप को इंसान ने मार दिया, ठीक है। तो ऐसे करके बहुत सारी फ़ूड साइकिल्स चलती रहती हैं, ठीक है। लास्ट आते हैं डिकम्पोजर, अपघटक। अपघटक क्या करते हैं, ये मृत जो भी चीज़ हो जाती है उस पर क्या होते हैं, अपने आप उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है, और उसको डिकम्पोज कर देते हैं, उसको पूरी तरीके से खत्म कर देते हैं और वापस वो एनवायरनमेंट में खत्म हो जाती है चीज़। इस जैसे कि आपने नॉर्मल देखी होगी बेड हो, ब्रेड है, ब्रेड बहुत दिनों तक रखी रहती है, उस पर फंगस लग जाती है, ठीक है। तो ऐसे ही होते हैं डिकम्पोजर्स। अपघटक आपके क्या हो सकते हैं, फंजाई हो गई, बैक्टीरिया हो गया, ठीक है। तो ऐसे कोई भी आप डिकम्पोजर्स होते हैं जो कि डिकम्पोज करने में जो है कंपाउंड्स को मदद करते हैं। तो ये आपका एक एटमॉस्फेयर है, ये हम लोग देखते हैं कि अर्थ कैसे कैसे जो है बना होता है। ये एक प्याज के लेयर के जैसे लेयर बाय लेयर जो है ये होता है ऊपर से बाहर तक, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये कैसे बना हुआ है। ये जो इसका इनर हिस्सा है, किस चीज़ को क्या कहते हैं, तो ये जो इनर हिस्सा है इसको क्या बोलते हैं, कोर, ठीक है। ये क्या कहला रहा है, कोर। ये सबसे जो है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। ऊपर से देखते हैं, ये हमारी अर्थ है जहाँ पर हम लोग रह रहे हैं, आउटर मोस्ट लेयर, ठीक है। ये दो चीज़ों से बनी होती है, एक तो होती है आपकी ओशियनिक क्रस्ट, एक होती है कॉन्टिनेंटल क्रस्ट। ये जो होता है, ये वाली जो लेयर है ऊपर वाली, ये बहुत पतली होती है, ये अराउंड जो है वो 35 किलोमीटर तक होती है, ठीक है। और इसमें इसको कॉन्टिनेंटल क्रस्ट बोलते हैं। ओशनिक क्रस्ट जो होती है वो अराउंड आपकी 5 किलोमीटर तक होती है, जिसमें आपके ओशियंस वगैरह जो हैं वो आते हैं, ठीक है। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की इसकी जो है हम अगर बात करते हैं कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की, तो एक सेकेंड, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की अगर हम बात करते हैं तो ये जो है ये मिलके बना होता है आपका सिलिकॉन, ये आप याद रखेंगे, और एल्यूमिनियम से, ठीक है। इसको इसलिए हम लोग क्या बोल देते हैं, सियाल भी बोल देते हैं दोनों को एक साथ। ये मिलके बना होता है किसका, सियाल का। और ओशियनिक क्रस्ट जो बनी होती है, ओशियंस वगैरह, समुद्र महासागर वगैरह जिसमें आते हैं, वो आपके बने होते हैं सीमा। सीमा मैंने इकट्ठे बता दी, ये होते हैं आपके सिलिकॉन और मैग्नीशियम, ठीक है। सिलिकॉन और मैग्नीशियम से बने होते हैं। तो ओशियन क्रस्ट आपकी होती है सीमा, और कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो होती है वो आपकी वो होती है सियाल, ठीक है। तो ये आपकी ओशनिक क्रस्ट हो गई 5 किलोमीटर और ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हो गई आपकी 35 किलोमीटर, ठीक है। इसके जस्ट नीचे आपका आता है मेंटल, ठीक है। मेंटल जो होता है ये करीब, ये इसकी इन दोनों की बात हम नहीं कर रहे हैं अभी, ये जो मेंटल है, ठीक है, ये जो मेंटल है ये येलो वाला रीजन ये देख रहे हैं, ये सबसे चौड़ा है, ठीक है। तो ये मेंटल अराउंड होता है आपका 2900 किलोमीटर तक फैला होता है, ठीक है। मेंटल जो होता है अर्थ क्रस्ट तक जो है पूरा ये फैला रहता है, ठीक है। और इनर मोस्ट ये जो रेडियस है इसको हम क्या बोलते हैं, कोर। और यहाँ से जो अर्थ की रेडियस होती है वो हम कितनी ले लेते हैं, जो अर्थ की रेडियस होती है वो अराउंड 350 किलोमीटर तक की होती है। और यहाँ पर, यहाँ का जो टेम्परेचर होता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है और प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। ये बना होता है आपका निकल और आयरन से, ठीक है। तो इसको हम लोग शॉर्ट में बोल सकते हैं नाइफ, ठीक है। अब अर्थ के ऊपर ये जो होता है एयर की एक ह्यूज ब्लैंकेट होती है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर, ठीक है। अब ये जो एटमॉस्फेयर है ये हमें क्या करता है, बहुत सारी हानिकारक रेज से, किरणों से बचाता है सूरज की, ठीक है, और टेम्परेचर को भी मेंटेन करने में मदद करता है, ठीक है। अब ये जो आवरण है गैस का, ये हम लोग देखेंगे कि ये गैसेस जो हैं वो एटमॉस्फेयर में कैसे कैसे फैली रहती हैं।
तो ये है एक कि कैसे जो है वो एटमॉस्फेरिक गैसेस जो हैं वो एटमॉस्फेयर में, वातावरण में फैली रहती हैं। तो सबसे ज़्यादा जैसे कि आपको पता है अराउंड 78 परसेंट तक जो है वो हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है। अगर इसको और अप्रॉक्स करें तो ये होती है आपकी अराउंड 78.03 परसेंट तक। आपकी क्या है? नाइट्रोजन है एटमॉस्फेयर में। नाइट्रोजन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी गैस है। कैसे ज़रूरी गैस है? प्लांट्स जो हैं वो इसकी मदद से ही क्या करते हैं? बढ़ते हैं। अब ये जो नाइट्रोजन है, लेकिन ये पेड़ पौधे डायरेक्टली नहीं लेते हैं। ठीक है ऐसा नहीं होता है डायरेक्टली नहीं, बहुत सारे क्या होते हैं, बैक्टीरिया के माध्यम, बैक्टीरिया जो मिट्टी में होती है, उसके माध्यम से प्लांट्स लेते हैं। दूसरा क्या हो सकता है कि रूट्स जो हैं, उनकी जड़ें हैं, वो नाइट्रोजन जो हैं, वो एयर से ग्रैब करती हैं और जो है फिर ये लोग आगे बढ़ते हैं। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट गैस है एटमॉस्फेयर में, वो है आपकी ऑक्सीजन, जो कि करीब बीस पॉइंट नौ प्रतिशत है। ये परसेंटेज आप याद करेंगे। ठीक है, ऑक्सीजन अराउंड ट्वेंटी पॉइंट नाइन प्रतिशत होती है, जो कि हम सबके ह्यूमंस के ब्रीथिंग के लिए, ज़िंदा रहने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, और ये हमें कहाँ से मिल रही है? प्लांट जो है वो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से हमें क्या मिल रही है? ऑक्सीजन मिल रही है। तीसरी अदर इंपॉर्टेंट गैस होती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड। अच्छा, पहले कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हमें मिल, हमें जो है एटमॉस्फेयर में ह्यूमंस और एनिमल्स जब एक्सहेल करते हैं तो हमें क्या रिलीज होती थी कार्बन डाइऑक्साइड, लेकिन आजकल क्या हो रहा है, जो कार्बन गैसेस जलती हैं, फ्यूल्स जल रहे हैं, कोयला जलता है, इसकी वजह से जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसका रिलीज बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। कार्बन डाइऑक्साइड का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से ये हमारे मौसम पर या अदर क्लाइमेटिक कंडीशन पर जो है वो असर डाल रहा है। ठीक है, इसके अलावा एटमॉस्फेयर में आपके आर्गन मौजूद होती है, ठीक है, हाइड्रोजन होती है पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट के अकॉर्डिंग, हीलियम होती है, नियॉन होता है, क्रिप्टल, जेनॉन, ठीक है, लेकिन ये इतनी इंपॉर्टेंट गैसेस नहीं है। और ये जितनी भी गैसेस हैं ये कैसी होती हैं? कलरलेस होती हैं, ठीक है, रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन होती हैं। ठीक है, अब इन गैसेस का आवरण पढ़ते हैं कि कैसे कैसे जो है ये एटमॉस्फेयर में फैला हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि सबसे ये हमारी अर्थ सरफेस हो गई। सबसे पहले जो हमारी लेयर आती है ज़ीरो से करीब 18 किलोमीटर तक, यहाँ तक, ठीक है, ये कौन सी लेयर है आपकी? ट्रोपोस्फियर बोलते हैं इसको। ठीक है, इसमें क्या होता है, हम जो सांस ले रहे हैं वो गैस होती है। इसके अलावा जितनी भी वेदर कंडीशंस हैं, वेदर कंडीशन जैसे कि बारिश हो गई आपकी, ठीक है, पहाड़ हो गए और हेल स्टॉर्म्स हो गए, कोहरा हो गया, ये सारी चीज़ें आपको इसी लेयर में काम करती हुई मिलेंगी, ठीक है। इसके ऊपर करीब 50 किलोमीटर तक, यहाँ तक, ठीक है, क्या फैला हुआ है? स्ट्रेटोस्फीयर फैला हुआ है, ठीक है, यहाँ तक। स्ट्रेटोस्फीयर में क्या क्या चीज़ें होती हैं आप याद रखेंगे। यहाँ पर भी अभी क्या है, क्लाउड्स नहीं होते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आपके प्ले, प्लेन्स जो हैं वो करेंगे, ठीक है। ओजोन लेयर भी इसी में होती है, ठीक है, ये ओजोन लेयर है यहाँ पर, ओजोन लेयर होती है यहाँ पर ये, ठीक है। ये क्या करती है हमको, जो सन की रेज आती हैं उससे क्या करती है, बचाती है, ठीक है। फिर इसके ऊपर देखते हैं, इसके ऊपर हमारी क्या है, मीजो लेयर है, ठीक है। मीजोस्फीयर, मीजोस्फीयर आपका करीब पचासी किलोमीटर तक फैला हुआ होता है, ठीक है। यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो अचानक से क्या हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, 95 डिग्री सेल्सियस तक रहता है, ठीक है। इसके ऊपर जाते हैं तो होता है थर्मोस्फीयर, या इसको हम लोग आइनोस्फीयर भी बोलते हैं। यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो अचानक से बढ़ता है, जैसे जैसे हाइट आपकी बढ़ती चली जाएगी। रेडियो ट्रांसमिशंस जो भी होते हैं, ठीक है, रेडियो ट्रांसमिशंस जो हैं वो आपके थर्मोस्फीयर में होते हैं। फिर इसके ऊपर जो लेयर होती है आपकी 1600 किलोमीटर तक ऊपर, 500 से 16 किलोमीटर के ऊपर की जो, जो लेयर होती है वो आपकी क्या होती है, एक्सोस्फीयर, ठीक है। इसमें क्या होता है, यहाँ बहुत जो है हवा जो है वो बहुत ही थिन हो जाती है, ठीक है। टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि उसके बाद क्या है यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर सोलर रेडिएशंस हैं, ठीक है, वो सन के डायरेक्ट टच में रह रही है तो वहाँ पर टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है और बहुत लाइट गैसेस यहाँ पर ट्रेवल करती हैं, जैसे कि आपकी हो गई हाइड्रोजन या हीलियम, इस तरीके की गैसेस इस एनवायरनमेंट में रहती हैं, ठीक है। अब ये जो एनवायरनमेंट आपने क्रिएट किया है इसकी वजह से क्या हुआ है, बहुत सारे नुकसान हुए हैं, प्रॉब्लम्स होने लगी हैं बहुत सारी। क्या होने लगी हैं, ओजोन लेयर डिप्लीट होने लगी है ना, ओजोन लेयर का क्षय हो रहा है क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से, ठीक है, नाइट्रिक ऑक्साइड एटमॉस्फेयर में बढ़ गया है या रेडिएशंस बहुत ज़्यादा हो गए, इन सारे कारणों की वजह से क्या हो रहा है, ओजोन लेयर जो है हमारी, ये जो ओजोन लेयर है यहाँ पर क्या हो रहा है, होल्स हो रहे हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, सोलर रेडिएशन ये क्या कर देता था, यहाँ पर रोक देता था, तो जिससे नीचे क्या होता थी, बहुत ज़्यादा हीट या रेड हार्मफुल रेडिएशंस जो हैं वो यहाँ से रिफ्लेक्ट होके वापस चले जा रहे थे। पर अभी क्या हो रहा है, यहाँ पर होल हो जाने की वजह से वो जो रेडिएशंस हैं वो उससे डायरेक्ट नीचे चले आ रहे हैं और वेरियस टाइप्स ऑफ इन्फेक्शंस हो गए, आपकी बीमारियाँ हो गई, उसको बढ़ा रहे हैं, ठीक है। दूसरा क्या चीज़ है? ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट, ठीक है। ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट की वजह से क्या हो रहा है, आपका अर्थ टेम्परेचर बढ़ रहा है, ठीक है, एनवायरनमेंट में प्रॉब्लम हो रही है। उसके अलावा नेचुरल डिजास्टर्स भी हो रहे हैं, ठीक है, जो हमने एनवायरनमेंट में काफ़ी चेंजेस कर दिए हैं, जिसकी वजह से कंडीशंस जो हैं वो बहुत ही अनसर्टेन हो गई हैं। जैसे क्या होता है, अर्थक्वेक्स आ रहे हैं, भूकंप, ठीक है, तो भूकंप आ जाता है, वोल्केनो ज्वालामुखी हो रहा है, बाढ़ आ रही है, लैंडस्लाइड हो रहा है, ठीक है, सुनामीज आ जा रहे हैं, जैसे 26 दिसंबर 2014 में सबसे बड़ा एग्जाम्पल है सुनामी, ठीक है, करीब डेढ़ लाख लोग उसमें मारे गए थे, ठीक है। तो इस तरीके के बहुत सारे जो है हमें प्राकृतिक आपदाओं का सामना करना पड़ रहा है एनवायरनमेंट डिसबैलेंस हो जाने की वजह से, ठीक है। तो बाकी अगला चैप्टर में पढ़ेंगे हम लोग, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।